डाउट्रेंट पर कीजिए अपने सारे गवर्मेट एक्जाम सी त्यारी, सीखें नियु टिप्शन ट्रिक्स और सफाया करें अपने सारे मैच्ज डाउट्स का, डाउट्रेंट आप भी हैं फिर वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स 800 400 400 पर क्रिशन has some hands and some cows उसके पास कुछ मुर्गिया है और कुछ गाय है so if the total number of animal's head is 59 and the total number of feet is 190 so how many cows does क्रिशन have तो अब उसके पास कुछ hands है और कुछ cows है तो सबसे पहले हम क्या सब पोच कर लेंगे कि यह number of cows कितनी है और number of hen कितनी है कि कितनी cows हैं कितनी गाय हैं तो हम total number of head कैसे find कर पाएंगे total number of feet कैसे find कर पाएंगे तो हम सबसे पहले क्या note करेंगे कि let the number of cows be x and और क्या दूसरा क्या है hen है उसके पास so let the number of cows be x and number of hands be y तो हमने दोनों को number ले लिए x और y अब उसने क्या बोला है कि the total number of animals उसने head और feet की बात की है तो total number of head कितनी हो जाएंगे तो number of head अब चूंकि दोनों के एक एक हैड होता है तो number of head कितने हो जाएंगे total x plus y और number of feet कितने हो जाएंगे number of feet number of feet कितने हो जाएंगे चूंकि cow के कितने होते हैं 4 होते हैं और मोर्गी के कितने होते हैं 2 होते हैं तो यह हो जाएगा हमारा 4x plus 2y तो number of feet कितने होगा total 4x plus 2y अब जो question में बोल रहा है सिर्वन को उतना करना है क्या कहा है if the total number of animal head total number of animal head कितने है x plus y तो x plus y की value कितनी दे रखी उसने 59 एक question first दूसरा उसने क्या कहा है कि and the total number of feet is 190 total number of feet है कितने हमारे पास 4x plus 2y है और question में कितना दे रखा है 190 तो यह हो गई दूसरी equation अब इन दो equation को solve करके हमको x और y की value निकालनी है ठीक है तो हमको actually how many cows पूँच रहा है तो मतलब हमको सिर्फ x निकालना है y की कोई ज़रूरत नहीं है तो हम क्या करेंगे इस equation में से y को eliminate करेंगे कैसे एक question first में हम क्या करते है दो का multiply करते है तो जैसे हम दो का multiply करेंगे तो क्या आजाएगा यह 2x plus 2y equal to 59 into 2 करेंगे तो आजाएगा यह 59, 2, 9, 18 and 2, 5, 10 1, 1, 8 तो इतना आगया है यह आगया 1, 1, 8 ठीक है अब इन दोनों को हमको solve करना है तो ठीक है अब क्या करेंगे इन दोनों को subtract कर देते हैं तो जैसे हमने subtract किया तो 2y 2y क्या हो गया cancel हो गया और यह बच जाएगा 4x में से 2x गया यह आजाएगा 2x ठीक है और इसको subtract करेंगे तो कितना आजाएगा यह 72 तो x के value कितनी आजाएगी 72 by 2 मतलब 36 तो हमको यह निकालना था कि total number आप काउज कितनी है तो कितनी total number आप काउज है 36 मतलब आफसां C correct है डाउट्रेंट पे कीजिए अपने सारे government exams की त्यारी सीखे न्यू टिप्स और ट्रिक्स और सफाय करें अपने सारे match doubts का डाउनलोड कीजिए डाउट्रेंट आप अब भी है फिर whatsapp कीजिए अपने doubts 8 400 400 400 पर